उस सामने वाली बिल्डिंग कुछ दिन पहले सील हो गई और तब स्यासपड़ों की जिंदगी थोड़ी तबदील हो गई उसी बिल्डिंग के नीचे वाली दुकान से तो घर का समान आता था और वो बिमारी के बारे में कुछ दिन पहले बता देते तो क्या जाता था आज हम डरे हूँ है जीवित हैं पर मरे हूँ है आज लगता है कि काश कर दें सब कुछ ठीक इस दुनिया को करके रिवाइन but believe me this is nothing but the collective karma of humankind सलाम है उसको जो सड़के साफ करता है कच्रा लेकर जाता है घर का सामान लेकर आता है और फिर अपने घर जाता है पर हमने उसको वो इज़त दी ही नहीं हम पैसे वाले हैं हमारे बाप का क्या जाता है और वो बिचारा डरता है कि कोरोना वारिस उसके परिवार को ना हो जाए और अपने बच्चे को छू नहीं पाता है यह अमीर गरीब का इंसानियत से परेकानाता है इस देश को गरीब ही चलाता था गरीब ही चलाएगा हमें समय भी सब सुविधाएं गरीब ही दिलाएगा अब जब यह सब ठीक हो जाएगा न तो लोग को इज़त देना कोई काम छोटा नहीं होता यह बात अपने पल्ले बांद लेना आज डॉक्टर, नर्स्वेस, पुलीस, हमारा सक्यूरिटी गार्ड है सबसे ज़्यादा काम के और मुझ जैसे बॉली हो डीरो हैं बस नाम के हम बस पैसे दे सकते हैं हथियार दे सकते हैं पर लड़ना उनको है उन्ही को सब कुछ सहना है हमको तो सिर्फ घर पे रहना है हमको तो सिर्फ घर पे रहना है